बीती रात श्रावस्ती जनपद के सोनुआ थाना क्षेत्र के अंतर्गत तुरहनी बलराम गांव के एक घर में अचानक से भीषण आग लग गई। देखते ही देखते आग ने पूरे घर को अपनी चपेट में ले लिया और सब कुछ जलाकर राख कर दिया। आग की लपटों को देख ग्रामीण आग बुझाने के लिए दौड़े, तब तक सब कुछ जलकर राख हो चुका था। बताया जा रहा है कि तुरहनी बलराम गांव में मिट्ठू लाल यादव के घर में रात 12 बजे के करीब आग लगी। आग इतनी भीषण थी कि घर में रखा एक एक सामान, अनाज, कपड़ा, रुपया, पैसा सब कुछ जलकर राख हो गया। घर के अंदर रखा हुआ सामान कोई बाहर नहीं निकाल पाया। आगजनी की घटना के बाद से ही पूरे परिवार में मातम पसरा हुआ है। परिवार के पास अब रहने के लिए घर भी नहीं है, न खाने के लिए अनाज ही बचा है। इस संबंध में पीड़ित परिवार ने बताया कि जिंदगी भर की जो कमाई सहेज कर रखी थी, सब कुछ आग में जलकर राख हो गया है और अब अपने और पहनने को कुछ नहीं बचा है। परिवार के लोग योगी सरकार से उम्मीद लगाकर बैठे हैं कि सरकार की उनकी कोई मदद करे।
विकासखंड इकौना के मलौना खसियारी गांव में किशोरी दिवस मनाकर किशोरियों को जागरूक किया गया। इस अवसर पर स्वास्थ्य विभाग की एएनएम रेखा देवी तथा आंगनबाड़ी कार्यकर्त्री विमला देवी तथा आशा बहुओं ने मिलकर चौपाल लगाकर गांव की किशोरियों को सैनिटरी पैड तथा आयरन की गोली देकर उसके महत्व के बारे में समझाया। स्वास्थ्य कर्मियों ने किशोरियों के शारीरिक व मानसिक विकास के लिए कई टिप्स दिए। श्रावस्ती जनपद में भीषण ठंड का कहर जारी है। बीते दो दिनों से सूरज नहीं निकला है, जिससे तापमान में काफी गिरावट दर्ज की गई है। पूरे दिन तेज हवाएं चलती रही, जिससे जनजीवन अस्त व्यस्त दिखाई पड़ा। बाजार में लोग अलाव तापते नजर आए। इस भीषण ठंड में कोई अपने घर से बाहर निकलने की हिम्मत नहीं जुटा पा रहा है। गांव हो या शहर, हर जगह लोग अलाव तापते नजर आ रहे हैं।
एक तरफ जहां दिल्ली बॉर्डर पर किसान आंदोलन करने को बैठे हैं, तो वहीं गांव में किसान चौपाल लगाकर कृषि बिल का विरोध भी कर रहे हैं। आज भारतीय किसान यूनियन के देवी पाटन मंडल अध्यक्ष विनोद शुक्ला ने कृषि बिल का विरोध करते हुए कृषि बिल के कागजात में आग लगाकर इसका विरोध जताया। इसी तरह गांव-गांव जाकर किसान कृषि बिल के प्रति लोगों को एकजुट कर रहे हैं।
किसान विरोधी बिल वापस लो,
वापस लो, वापस लो।
किसान विरोधी बिल वापस लो,
वापस लो, वापस लो।
किसान कानून स्वाहा,
स्वाहा, स्वाहा।
किसान कानून स्वाहा,
स्वाहा, स्वाहा।
किसान विरोधी कानून स्वाहा,
स्वाहा, स्वाहा।
किसान विरोधी कानून स्वाहा,
स्वाहा, स्वाहा।
किसान विरोधी कानून स्वाहा,
स्वाहा, स्वाहा।
लोकतंत्र में तानाशाही
नहीं चलेगी, नहीं चलेगी।
लोकतंत्र में तानाशाही
नहीं चलेगी, नहीं चलेगी।
लोकतंत्र में तानाशाही
नहीं चलेगी, नहीं चलेगी।
किसान विरोधी बिल वापस लो,
वापस लो, वापस लो।
उत्तर प्रदेश के श्रावस्ती जनपद के सोनवा थाना क्षेत्र अंतर्गत निरहा गांव के में बाघ को पकड़ने के लिए प्रशासन ने पिंजड़ा लगवाया था, जिससे कोई सफलता हाथ नहीं लगी। बाघ अब भी आजाद घूम रहा है। वहीं बीती रात जनपद के गिलौला थाना क्षेत्र अंतर्गत कटार गांव से एक हैरान कर देने वाली खबर सामने आई है। दरअसल बीती रात कटार गांव में किसी अज्ञात जानवर ने एक गौवंश को अपना निवाला बना लिया, जिसके बाद गांव में हड़कंप मचा हुआ है। गांव की माने तो यह काम उसी बाघ ने किया है, जिसके पीछे पूरा प्रशासन पड़ा हुआ है। हालांकि जब वन विभाग के अधिकारी गांव में निरीक्षण करने पहुंचे तो उन्होंने कहा कि यह काम बाघ का नहीं है, बल्कि किसी लकड़बग्घे का है। वन विभाग ने कहा कि बाघ के पदचिन्ह और इसके पदचिन्ह में से समानता नहीं है, इसलिए यह बाघ काम नहीं है। हालांकि वन विभाग के अधिकारियों ने पूरे गांव को सतर्क किया है कि गांव के लोग सावधान रहे और अनावश्यक रूप से बाहर न घूमें, जब तक कि वन विभाग बाघ को पकड़कर कैद नहीं।